किडनी हमारे शरीर के दो बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होते हैं जो हमारे कमर के दोनों निचले हिस्सों में अवस्थित होते हैं। यह अंग हमारे मुट्ठी के बराबर का होता है। हमारे व्यस्ततापूर्ण और भागदौड़ की जिंदगी में हमारे स्वास्थ्य से जुड़ी बहुत सारी सावधानियों को अक्सर ही हम नज़रअंदाज कर देते हैं, जो हमारी किडनी की सेहत के लिए बेहद ही हानिकारक होता है। हम में से बहुत लोग गुर्दे अथवा किडनी की बीमारियों के साथ रह रहे हैं और उनमें से अधिकांश को इसकी भनक तक नहीं होती है। यही कारण है कि गुर्दे की बीमारी को अक्सर साइलेंट किलर के रूप में जाना जाता है, क्योंकि अधिकांश लोगों को बीमारी का पता तब तक नहीं चलता जब तक यह उग्र रूप धारण कर नहीं लेता। गुर्दे अथवा किडनी विकार के चेतावनी के कई संकेत होते हैं, हालांकि अधिकांश समय इन्हें अनदेखा किया जाता है या परवाह ही नहीं करते हैं या किसी और तरह की समस्या समझकर लोग भ्रमित हो जाते हैं। इसलिए कोई भी लक्षण दिखाई देने पर आपको तुरंत ही सतर्क हो जाना चाहिए। शुरू करने से पहले सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन का भी जरूर प्रेस कीजिए ताकि भविष्य में आने वाली हर एक वीडियो की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। अगर आपके किडनी खतरे में है तो आपके शरीर दे सकते हैं ये दस संकेत। शरीर में थकावट अथवा खून की कमी। किडनी खराब होने की पहचान एनीमिया से किया जा सकता है। हमारे किडनी से एरिथ्रोपोइटिन नाम का प्रोटीन निकलता है जो लाल रक्त कोशिकाओं को ऑक्सीजन लाने में मदद करता है। जब इस कार्य में बाधा उत्पन्न हो जाती है तो इस हार्मोन का स्तर गिरने लगता है, जिसके कारण एनीमिया का रोग होता है। परिणाम स्वरूप जल्दी थकान लगने लगती है और शरीर का रंग पीला होने लगता है। मस्तिष्क में ऑक्सीजन की कमी हो जाने के कारण शरीर में कमजोरी, चिड़चिड़ापन और एकाग्रता में भी कमी आ जाती है और किसी भी चीज में ध्यान केंद्रित न कर पाने की समस्या होता है। पेशाब करने में परेशानी। पेशाब करने में दिक्कत होना किडनी खराब होने के लक्षण में से सबसे जरूरी संकेत है, क्योंकि अगर किसी भी व्यक्ति का किडनी खराब है तो सबसे पहले पेशाब में बदलाव नजर आता है। इस दौरान रोगी के पेशाब का रंग बदल जाता है और पेशाब की मात्रा में भी कमी आ जाती है। इसके अलावा बार बार पेशाब आना, पेशाब में जलन होना, पेशाब का पूरी तरह रुक जाना या रुक रुक कर पेशाब आना भी किडनी खराब होने के लक्षण है। कमर में दर्द। कमर के निचले हिस्सों में लगातार हल्का या तेज दर्द बने रहना भी किडनी इन्फेक्शन के लक्षण हो सकता है। हम में से बहुत लोगों को अक्सर कमर का दर्द परेशान करता है, जिसे आप मामूली दर्द समझकर पेन किलर लेकर ठीक करने की कोशिश करते हैं। अगर किडनी में किसी तरह के संक्रमण हो जाए तो पीठ में दर्द महसूस किया जा सकता है। किडनी हमारे शरीर के कम से कम पाँच सौ क्रियाओं को संतुलित करता है, ऐसे में इसकी भूमिका अहम हो जाती है। वहीं अगर कमर में हल्का दर्द हो तो ये किसी आम दर्द की तरह ही है जो दवा और बाम से सही किया जा सकता है, लेकिन लगातार एक ही जगह पर तेज दर्द हो तो ये किडनी से संबंधित हो सकता है। यह दर्द दो वजह से हो सकता है। पहला, किडनी में इन्फेक्शन, दूसरा, किडनी में होने वाली पथरी के कारण।
पेशाब में खून आना। पेशाब में खून आना ये ऐसी संकेत है जिसे कभी भी अनदेखा नहीं किया जाना चाहिए। यह एक चिंता का सीधा कारण है। अगर आप ऐसी कोई लक्षण देखते हैं तो आपको सीधा सावधान हो जाना चाहिए। इसे आपको बिल्कुल भी अनदेखा नहीं करना चाहिए। पेशाब में खून आना किडनी की बीमारी का सीधा लक्षण है। यदि ऐसा कोई लक्षण सामने आता है तो आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर के पास जाने की आवश्यकता है। पेशाब में खून आना भी कोई मूत्राशय कैंसर की वजह हो सकता है। पेशाब में झाग आना। पेशाब करने के बाद जब उसमें ज़रूरत से ज़्यादा झाग पैदा होने लगता है तो यह किडनी खराब होने के प्रथम लक्षणों के संकेत होते हैं। पेशाब में अत्यधिक झाग मूत्र में एल्ब्यूमिन नाम की प्रोटीन की उपस्थिति को इंगित करता है। जब किडनी का फिल्टरिंग तंत्र काम करना बंद कर देता है या कम काम करता है तो प्रोटीन मूत्र से रिसने लगती है, जो हमारे किडनी की सेहत के लिए बहुत ही घातक होता है। ऐसा होने पर आपको बिना देर किए हुए तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। शरीर में सूजन। आपके शरीर में से सभी अतिरिक्त अपशिष्ट और तरल पदार्थों को रक्त में से छानने का काम आपकी किडनी करता है। जब किडनी ऐसा कर नहीं पाता है तो ये अतिरिक्त अपशिष्ट और तरल पदार्थों को आपके शरीर में जमा करने लगता है, जिसकी वजह से व्यक्ति के पैरों में सूजन, एंकल्स या टखने में सूजन, चेहरे में सूजन और हाथों में जकड़न हो सकता है। इस अवस्था को एडिमिया कहते हैं। क्या आप पहले से कुछ नहीं जानते हैं कि गुर्दे हमारे शरीर में से कचरे को हटाकर जबरदस्त काम करता है, लाल रक्त कोशिकाओं को बनाने में मदद करना और आपके शरीर में खनिज तत्वों को सही मात्रा में बनाए रखते हैं। जब किडनी फेल हो जाती है या खराब होने लगती है तब शरीर में काफ़ी कचरा बन जाता है और इसके कारण कई तरह के इन्फेक्शन होने लगते हैं, साथ ही खुजली भी शुरू हो जाती है। ऐसी लक्षण आने पर अक्सर हम लोग एलर्जी समझकर भ्रमित हो जाते हैं, लेकिन चकत्ते गुर्दे की बीमारी और विफलता का लक्षण हो सकते हैं। यदि आपकी त्वचा में खुजली और शुष्कता है तो यह आपके गुर्दे द्वारा पोषक तत्वों और खनिजों के आवश्यक संतुलन को बनाए रखने में असमर्थता का संकेत हो सकता है। इस खनिज की कमी से हमारी हड्डियां भी कमजोर हो सकता है। सांस लेने में तकलीफ होना या सांसों की कमी। जरा सी देर में सांस फूलने और किडनी खराब होने को दो तरह से जोड़ा जा सकता है। पहला तो ये कि किडनी खराब होने से शरीर में अतिरिक्त पानी जमा हो जाता है, जिससे फेफड़ों में पानी भर जाता है। दूसरा एनीमिया, जिससे शरीर में ऑक्सीजन और रेड ब्लड सेल्स की कमी हो जाती है। ऐसे में शरीर बहुत जल्दी थकने लगता है, जिससे व्यक्ति को सांस लेने में परेशानी होने लगती है। कई बार तो व्यक्ति को सोते सोते भी सांस फूलने लगती है, जिससे फेफड़ों की कार्यक्षमता भी प्रभावित होता है। सोने में परेशानी। जब गुर्दे ठीक तरह से फिल्टर नहीं करते हैं तो टॉक्सिन्स मूत्र के माध्यम से शरीर को छोड़ने के बजाय रक्त में रहते हैं। इसे सोना मुश्किल हो सकता है। सांसों की बदबू और खाना धातु या मेटल की तरह लगना।
खून में खराबी या गंदगी किडनी खराब होते ही बनने लगती है और इसे यूरेमिया कहते हैं। इसके कारण मुंह से दुर्गंध आने लगती है और खाने का स्वाद अलग लगने लगता है। इसके साथ जिन्हें नॉनवेज खाना पसंद है उन्हें ये अच्छा नहीं लगता, वजन भी कम होने लगता है। आप अगर ऐसा चाहते हैं कि आपको भी किडनी समस्या ना हो तो आपके शरीर में हो रहे ऐसे किसी भी बदलाव के लक्षण को बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए और बिना देर किए हुए तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। क्या आपको पहले कभी इनमें से कोई लक्षण हुआ हो और आप उनसे कैसे निपटे हैं, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भेजें, उन्हें पता होना चाहिए कि उन्हें अपनी किडनी की देखभाल कैसे करनी चाहिए। और Dekagiri unique health tips में हमसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबाइए।